हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। तो चलिए, आज आपका Trigonometry की सीट नंबर थर्ड की स्टार्टिंग होती है। हाँ, ये आपकी क्या है, सीट नंबर थर्ड आपकी स्टार्ट होती है आज से। चलिए, और प्रीवियस ईयर क्लास में हमने सीट सेकंड आपको कंप्लीट करा दी थी। हाँ, और बहुत ही अच्छे लेवल के आपके उसमें क्वेश्चन थे। आज आज आपका स्टार्ट होगा सीट नंबर थर्ड, और इस सीट नंबर थर्ड में भाई मेरे, इस सीट नंबर थर्ड में आपको बहुत ही अच्छे अच्छे कंसेप्ट आपको इसमें भी देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको कॉम्प्लीमेंट्री का जिक्र किया जाएगा। किसका? कॉम्प्लीमेंट्री का। और ये कॉम्प्लीमेंट्री क्या है, कैसा है, सारा कुछ आपको विधिवत तरीके से पढ़ाया जाएगा। हाँ चलिए, तो देखिए मेरे भाई, क्या कंसेप्ट है आपका, क्या है क्या नहीं है, वो जस्ट आपको सब बताने वाले ही हैं हम। चलिए, कॉम्प्लीमेंट्री का कंसेप्ट इसमें यूज किया जाएगा। क्या? कॉम्प्लीमेंट्री, पूरक, और एक नाम से जानते हैं इसको कोटि पूरक। कोटि पूरक, करेक्ट भाई। किसको? ये कॉम्प्लीमेंट्री का पूरक, कोटि पूरक। और आप इस शब्द से, आ, इससे, इस मीनिंग से बहुत ही फेमिलियर हो चुके हैं प्रीवियस ईयर क्लास में कॉम्प्लीमेंट्री का, पूरक और संपूरक का फंडा आप समझ चुके हैं। तो देखिए, अब आपका एग्जामिनर, अब आपका एग्जामिनर कुछ इस प्रकार से देगा, alpha beta plus alpha is equal to ninety. चलो जी, जो कुछ भी यह लिखा है, ये जो कुछ भी आपका लिखा है, सब कुछ आपको बताने जा रहे हैं फिर से हम, करेक्ट। चलो, ये तो आपको स्लाइड में मिल ही जाएगा, और आपको इसको बताने जा रहे हैं और अच्छे तरीके से इसको हम आपको प्रूफ के माध्यम से बताएँगे। चलिए, हाँ चलो, तो बताइए, स्टार्ट किया जाए ना। वीडियो को शेयर जरूर कर देना, तभी तो पढ़ाने में अल्टीमेट मजा है। हाँ चलिए, चलो हम क्या कह रहे हैं, जब आपका एग्जामिनर अब इस टाइप से आपको लैंग्वेज देगा, जैसे कि मान लो ए प्लस बी का जो योग है वो क्या कहेगा कि वो 90 होना चाहिए, करेक्ट। तो ये क्या है, हाँ तो ये आपका भाई बहुत कुछ आपको बताने वाला है। चलिए, चलो। तो देखिए मेरे भाई हाँ देखिए यहाँ से, जैसे कि मान लो साइन, हाँ साइन, यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, हाँ यहाँ पे आपको दिया गया अल्फा बीटा। तो चलिए आप ए बी की जगह अल्फा बीटा ही लिख लीजिए, हाँ तब आपको ज़्यादा रिलेट होगा उससे। चलो अल्फा प्लस बीटा, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब एग्जामिनर आपसे इस टाइप से कंडीशन पूछ रहा है भाई, तो देखिए यहाँ पे अब आपको प्रूफ करके बताएंगे। ये जो आपका सारा कुछ लिखा है ना कि tan alpha into tan beta is equal to one, cot alpha into cot beta is equal to one, sine alpha into sec beta is equal to one, cos alpha into cosec beta is equal to one. Proof बताने जा रहे हैं भाई आपको। तो उठाते हैं इस वाले को, करेक्ट। चलिए तो मैंने कहा, मैंने भाई आपसे ये बोला कि देखिए sine alpha is equal to, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, साइन साइन 90 माइनस, हाँ बीटा, 90 माइनस बीटा लिख सकते हैं। आपको पता ही फॉर्मेट साइन से साइन आपका, हाँ ऐसे करके सब बताया था ना पीछे प्रीवियस क्लास में, बहुत अच्छे से इस कंसेप्ट में आपको बताया था। चलिए तो भाई मेरे देखिए यहाँ से, तो आप यहाँ देखिए कि sine alpha is equal to, फिर इसको इधर ले गए तो क्या साइन 90 माइनस बीटा। अब देखिए ये आपका एज it is रहेगा sine alpha is equal to, और देखिए साइन 90 माइनस बीटा किस क्वाड्रेंट की बात हो रही है, फर्स्ट क्वाड्रेंट, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपके सारे पॉजिटिव होते हैं। सेकंड आपको क्या याद रखना है कि 90 का ऑड मल्टीपल या इवन, ऑड मल्टीपल हुआ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में रेशियो कन्वर्ट हो जाते हैं, इवन मल्टीपल हुआ तो नो चेंज। हाँ चलिए तो देखिए ऑड मल्टीपल है, करेक्ट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो प्लस की वैल्यू रहेगी। चलिए इसके बाद ऑड मल्टीपल होने की वजह से ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा, तो साइन अपने कॉम्प्लीमेंट्री कॉस बीटा में चेंज हो गया। इसके बाद देखिए अब यहाँ पे ये राइट हैंड साइड में है मल्टीप्लाई में, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड में। हाँ चलिए क्या हो जाएगा साइन, साइन अल्फा इंटू, हाँ देखो ये क्या हो जाएगा आपका कि ये हो जाएगा डिवाइड में, हो जाएगा ना डिवाइड में। चलिए तो देखिए क्या लिख सकते हैं इसको, ये आ जाएगा आपका कॉस, हाँ कॉस बीटा आपका आ जाएगा डिवाइड में इज इक्वल टू वन। और देखिए भाई मेरे वन अपॉन कॉस इस प्रकार से हुआ, देखो ऐसे ऐसे देखिए ना, into one upon one upon cos beta, हाँ cos beta is equal to one. अब देखिए one upon cos, one upon cos क्या होता है सेक, हाँ क्या होता है ये तो हो जाएगा आपका sine, sine alpha into one upon cos क्या होता है सेक, हाँ sine alpha into sec beta is equal to one. भाई यही तो प्रूफ करना था और आपको बता दिया मैंने। तो देखिए तो देखिए मेरे भाई, इसको और हाईलाइट कीजिए। चलो, तो यही तो आपको एग्जामिनर कहने चाह रहा है कि क्या sine alpha into sec beta is equal to one, proof हो गया ना, sine alpha into sec beta is equal to one. चलो इसी प्रकार, इसी प्रकार आपका क्या हो जाता है, देखो इसी प्रकार आपको लिखाने जा रहे हैं, सभी आप याद रखेंगे। चलो तो क्या साइन फर्स्ट आपका क्या है, sine alpha into sec beta is equal to one, proof कर लिया हमने ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद, इसके बाद देखिए cos, cos alpha into cosec beta is equal to one, correct. इसके बाद एक और हो जाता है आपका tan alpha into tan beta is equal to one. Fourth situation क्या बन जाती है आपकी, cot alpha into cot beta is equal to one. अभी हमने प्रूफ क्या किया, अभी हमने प्रूफ ये वाला भाई इस कंसेप्ट को समझ लिया कि sine alpha into sec beta is equal to one होता है, क्यों होता है, प्रूफ के माध्यम से हमने समझा। अब बताइए क्या आपको सारे बताने की जरूरत है? हाँ, क्या आपको सारे बताने की जरूरत है? नहीं ना, तो समझ पाएँगे ना, तो बाई हार्ट आपको याद रखना है कि क्या sine alpha into cos beta is equal to one कब होगा ये भाई, तब होगा जब इनके जो थीटा की वैल्यू है, थीटा की वैल्यू है जब दोनों को आप ऐड करेंगे, हाँ दोनों को जब ऐड करेंगे तो क्या आना चाहिए, अल्फा प्लस बीटा का ऐड करने पे आपका 90 आना चाहिए, कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए, तब ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी। हाँ सेटिस्फाई होगी। कब, cos alpha into cosec beta is equal to one कब होगा, जब इनके अल्फा बीटा जो आपके थीटा होंगे, दो अलग अलग कोण जो इसके होंगे, उनका जो योग होगा, सम होगा 90 आना चाहिए, तब 1 होगा। कब होगा, जब tan alpha into tan beta का जो आपका थीटा के योग होगी वो कितना होना चाहिए, 90, तब आपकी वैल्यू क्या होगी, 1। हाँ इसी प्रकार cot alpha into cot beta is equal to one कब होगा, जब इनके थीटा की वैल्यू, हाँ अल्फा प्लस बीटा जो आपका थीटा ही है, इनका वैल्यू कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए, मतलब क्या, योग आपका 90 होना चाहिए, तब आपके ये इक्वल में 1 होंगे। समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए तो इसी कंसेप्ट के आधार पे आपको याद रखना है और करते हैं दबा के क्वेश्चन। ये तो आपको समझ लिया। चलो हाँ देखो पहला ही क्वेश्चन आपका है, क्या है, चलो पढ़िए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखो पूछा किसमें गया आपका, ssc सीपीओ में पूछा गया भाई, हाँ 2023 में। क्या कह रहा है आपका क्वेश्चन, कह रहा है कि two sine one degree into sec eighty nine degree, हाँ plus three cos eleven degree into cosec seventy nine degree. अच्छा ये जो आपको प-, बताया, ये अगर कंफ्यूजन हो रही तो ऐसे समझो, एस के साथ में एस रहेगा, सी के साथ में सी रहेगा, उसके बाद टी के साथ में तो टेन अपना है, सी के साथ में ये एक कॉट वाला फंक्शन हो गया, ऐसे याद रहेगा ना। चलिए एस के साथ में एस, सी के साथ में सी, ये आपका टेन और कॉट का हो गया, समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए इसी आधार पे करते हैं अपने भाई क्वेश्चन। तो देखिए अभी आपने पढ़ा sine alpha into sec beta, अभी आपने क्या पढ़ा, sine alpha into sec beta is equal to one कब होगा, वन भाई तब होगा जब इनके कोणों का योग, कोणों का सम, कोणों का सम कितना होना चाहिए, 90। हाँ क्या होना चाहिए, कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए 90, तब होगा इज इक्वल टू वन। समझ पा रहे हैं ना। चलिए तो इसी आधार पे देना आपको आंसर। तो चलिए मेरे भाई बताइए, साइन देखो टू आपका मल्टीप्लाई में, आप करते हैं डायरेक्ट इसको सॉल्व, टू तो आपका मल्टीप्लाई में है, टू तो आपका मल्टीप्लाई में है। इसके बाद देखिए sine one degree into sec eighty nine degree, आ, इनके एंगल को आप जोड़िए तो कितना हो रहा है, एंगल की वैल्यू हो रहा है आपकी 90, जो कि क्या हो जाएँगे वन। समझ पाए ना, क्या हो जाएँगे वन। चलिए तो ये दोनों क्या हो जाएँगे आपके वन। इसके बाद और आपने क्या देखा, कॉस और कॉसेक, हाँ दोनों अगर इंटू हो रहे हैं तो अगर इनके एंगल का मान जोड़ने पे 90 आ रहा है तो वैल्यू क्या हो जाएगी इसकी भी वन। समझ पाए ना। इसके बाद आपने क्या देखा कि tan alpha into tan beta का वैल्यू अगर इनके एंगल के जोड़ने पे 90 आ रहा है तो क्या हो जाएगा वन। तो भाई सबकी वैल्यू तो वन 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 हो गई, समझ पाए ना। तो क्या हो जाएगा आपका, तो हो जाएगा मेरे भाई, हो जाएगा यहां से देखिए two, two into one correct, plus plus आपका थ्री, पूरी की वैल्यू क्या हो गई वन, हाँ प्लस प्लस क्या है आपका फाइव, इस पूरे की वैल्यू क्या हो गई मेरे भाई वन। समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए सॉल्व करते हैं। ये आ जाएगा आपका two plus three plus five is equal to ten, जो कि आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर।
है। ऑप्शन नंबर डी जो कि आपका करेक्ट है। समझ पाए ना? बहुत ही बेहतरीन। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए आपका, नेक्स्ट मेरे भाई आपका सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है? The value of cot, cot 30 degree, हाँ कॉट 27 डिग्री, कॉट 60 डिग्री और कॉट 63 डिग्री और कॉट 77 डिग्री। अब आपको क्या करना पड़ेगा, कैसे करना पड़ेगा? तो भाई अब आपको यहाँ पे कोलाबरेट करना पड़ेगा, हाँ दोनों को मर्ज करके देखना पड़ेगा। कंसेप्ट तो आपने पढ़ ही लिया, अब करते हैं कोलाबरेट। हाँ कोलाबरेशन का मेथड यूज करिए। तो देखिए कॉट तेरह और कॉट 77 डिग्री एक ही साथ में लिखिए। तो देखिए अब कर रहे हैं मेरे भाई हम यहाँ से सॉल्व। तो देखिए कॉट, अभी इसको बस अरेंज करके लिख रहे हैं समझाने की वजह से, कॉट तेरह डिग्री, हाँ इंटू कॉट 77 डिग्री, समझ पाए ना। इसके बाद इसके बाद आप देखिए यहाँ पे कॉट 27 डिग्री और कॉट तिरसठ डिग्री, इनको आप साथ में लिखिए। क्या? कॉट तिरसठ डिग्री और कॉट सत्ताईस डिग्री इंटू आपका क्या बचा, इंटू आपका ये बचा कॉट साठ डिग्री। इतनी बात समझ में आई। इसके बाद करते हैं इसका कोलाबरेट। तो भाई देखिए अभी आपने पढ़ा ना cot alpha into cot beta के थीटा का योग अगर 90 आ रहा है तो वैल्यू क्या हो जाएगी वन। तो देखिए तेरह में से सत्तर को जोड़िए कितना आ जाएगा आपका नब्बे, जो कि वन। इसके बाद cot alpha into cot beta दोनों को ऐड करने पे कितना आ रहा है, वन आ रहा है, वैल्यू क्या हो जाएगी, हाँ दोनों को जोड़ने पे क्या आ रहा है, कॉम्प्लीमेंट्री आ रहा है नब्बे, तो वैल्यू क्या हो जाएगी वन। देखिए तिरसठ में सत्ताईस जोड़िए कितना हो जाएगा आपका नब्बे। इसके बाद बच्चा आपका कॉट सिक्सटी डिग्री, इसकी वैल्यू आपको पता ही है। तो चलिए तो मेरे भाई ये क्या हो गया आपका वन इंटू ये क्या हो गया आपका वन, समझ पाए ना। और कॉट सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, तो मेरे भाई कॉट सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है बताइए, टेन के थर्टी की वैल्यू क्या होती है, उसी का उल्टा हो जाएगा वन बाई रूट थ्री। तो इसका जब आप फाइनल सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा आपका one by one by root three, ये आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए कितने स्पीड में आप कर पाएंगे। ऑप्शन नंबर ए जो कि आपका करेक्ट है, हाँ ऑप्शन नंबर ए जो कि आपका मेरे भाई करेक्ट है। चलिए इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट। समझ में आया ना क्यों, समझ में आया ना मेरे भाई क्यों, हाँ चलिए बहुत ही बेहतरीन। चलते हैं थ्री नंबर क्वेश्चन पे।
The value of ten, अब देखो आप ही को लग रहा है क्या कोलाबरेट करेंगे, हाँ चलिए तो देखिए टेन फाइव डिग्री को किससे कंपेयर कराएं, कोलाबरेट करें इससे टेन थर्टी फाइव डिग्री से, हाँ एट्टी फाइव डिग्री से। तो देखिए टेन आपका फाइव डिग्री और टेन एट्टी फाइव डिग्री दोनों को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, थीटा की वैल्यू हो जाएगी नब्बे, जो कि इनकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, डायरेक्ट लिख रहे हैं आप वन इंटू। इसके बाद, इसके बाद देखिए टेन पच्चीस डिग्री, हाँ टेन पच्चीस डिग्री और टेन पैंसठ डिग्री, इनकी थीटा की वैल्यू को ऐड करिए कितना हो जाएगा नब्बे, जो कि जब नब्बे होता है तो वैल्यू क्या हो जाएगी, तो वैल्यू हो जाएगी भाई मेरे आपकी वन इंटू, इंटू क्या बचा आपका, इंटू में बचा आपका टेन पैंतालीस, और टेन पैंतालीस की वैल्यू क्या होती है भाई, बहुत ही अच्छी तरीके से जानते हैं, टेन पैंतालीस की वैल्यू होती है वन, और one into one into three time one क्या हो जाएगा, वन ही रहेगा भाई, आंसर वन आएगा, ऑप्शन नंबर सी जो कि आपका करेक्ट है। समझ पाए ना, कोलाबरेट कर रहे हैं भाई। और देखिए विद इन सेकंड का क्वेश्चन है, समझो देखने टू सेकंड का क्वेश्चन है, समझो देखते ही आंसर धड़ाम से। चलो चलते हैं फोर्थ नंबर क्या है, फाइंड द वैल्यू ऑफ, इसको आप दो से तीन टाइप से कर सकते हैं आपको। चलिए बता देते हैं सभी मेथड आपको। पहला बताते हैं इसको आप बेसिक से, करेक्ट। चलिए पहला मेथड बताएंगे, मेथड नंबर वन कैसे कर सकते हैं मेथड नंबर वन से। तो देखिए आपका क्या लिखा है, आपका लिखा है कॉसेक, हाँ कॉसेक, कॉस, हाँ कॉस लिखा है, cos thirty degree upon, upon देखिए इसको चेंज करिए कॉस में, कैसे चेंज करेंगे, तो देखिए sine, sine ninety minus thirty seven degree less करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, तिरपन डिग्री तो आएगा, करेक्ट। इसके बाद इज इक्वल टू, हाँ इज इक्वल में नहीं, वो तो माइनस में है, माइनस का cos, cos forty seven degree into cosec, into cosec, हाँ तैतालीस डिग्री। अब देखिए मेरे भाई यहाँ से, अब देखिए यहाँ से, तो आप कह सकते हैं ना कि देखिए ये क्या हो जाएगा आपका, ऊपर तो आपका एज it is रहेगा कॉस, हाँ कॉस थर्टी सेवन डिग्री। अब क्वाड्रेंट कंसेप्ट का यूज कीजिए, देखिए sine ninety minus theta, sine ninety minus theta की वैल्यू का सेटिस्फाई कर रहा है। इसके बाद देखिए क्वाड्रेंट किसकी बात हो रही है, क्वाड्रेंट फर्स्ट में, और क्वाड्रेंट फर्स्ट में आपके सारे पॉजिटिव। इसके बाद सेकंड क्या बताया था क्वाड्रेंट कंसेप्ट में, आप देखिए कि क्वाड्रेंट कौन सा है, इससे आपको माइनस प्लस का पता चलेगा। और इसके बाद देखिए 90 का ऑड मल्टीपल है इवन, अगर ऑड मल्टीपल हुआ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कन्वर्ट हो जाएंगे, इवन मल्टीपल हुआ तो नो चेंज। ये 90 का क्या है, ऑड मल्टीपल, ऑड मल्टीपल होने की वजह से साइन अपने कॉम्प्लीमेंट्री कॉस में चेंज हो जाएगा, कॉस सेवन, हाँ थर्टी सेवन डिग्री।
माइनस, अब देखिए cos alpha into cosec beta, अभी पढ़ा आपने, इनके थीटा की वैल्यू अगर 90 आ रही है तो वैल्यू क्या हो जाएगी, थीटा का, आ, थीटा का जो सम है 90 आ रहा है तो वैल्यू हो जाएगी आपकी वन, तो क्या हो जाएगा वन। तो देखिए ये आपका कट जाएगा, क्या आ जाएगा आपका वन, करेक्ट। तो फाइनल आंसर क्या आ जाएगा आपको, one minus one is equal to zero, ये आपका हो जाएगा correct answer, option number D जो कि आपका करेक्ट है। SSC सीपीओ का भाई आया हुआ क्वेश्चन, हाँ, इसी अंदाज में देना है। सेकंड आपको इससे बताएंगे और भी अच्छा, अब आपको बता रहे हैं स्मार्ट अप्रोच इसका। मेथड नंबर वन बताया, इसके बाद बताते हैं, कॉपी करिए पहले तो इसको, हो गया। चलो अब बताते हैं मेथड नंबर, हाँ अब मेरे भाई बताएंगे मेथड नंबर टू से। चलो इस सबको हटाओ, आप बोलो कितने मेथड से हम बताएं, बस समझ में आए। हाँ चलो दूसरा मेथड बताते हैं इसका, मेथड नंबर सेकंड। हाँ मेथड नंबर सेकंड। चलो तो भाई मेरे देखिए यहां से कि क्या कॉस थर्टी सेवन डिग्री, हाँ कॉस थर्टी सेवन डिग्री, और देखिए one upon sine, one upon sine क्या होता है कॉसेक, वन अपॉन साइन क्या होता है कॉसेक, हाँ तो ये ऊपर चला जाएगा, क्या हो जाएगा कॉसेक, समझ पा रहे हैं ना, कॉसेक, हाँ कॉसेक, कॉसेक थीटा की वैल्यू क्या है तिरपन डिग्री, हाँ माइनस, माइनस आपका क्या है देखिए कॉसेक, कॉसेक सैंतालीस डिग्री और कॉस, कॉस सैंतालीस डिग्री और कॉसेक, कॉसेक की वैल्यू है तैतालीस डिग्री। अब भाई देखिए यहाँ से, तो देखिए आप यहाँ से कॉस इंटू कॉसेक इंटू करने पे अगर इनके थीटा की वैल्यू, थीटा की वैल्यू अगर नब्बे आ रही है तो वैल्यू क्या हो जाती है one, correct. Cos into cosec minus है ना, इसके बाद देखो हाँ तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी दोनों की वन, हाँ क्योंकि इसके थीटा की वैल्यू ऐड करने पे नब्बे आ रही, कॉम्प्लीमेंट्री बन गए। और कॉस इंटू कॉसेक इनको भी ऐड करोगे तो थीटा की वैल्यू आएगी वन, क्यों, क्योंकि ये कॉम्प्लीमेंट्री हो गए। चलिए तो one minus one is equal to zero, देखिए ये आपका और मिल गया ऑप्शन नंबर डी जो कि आपका करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ भाई मेरे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है आपका फाइव नंबर क्वेश्चन, इसको भी आप कर सकते हैं दो प्रकार से ना। अब आपको स्मार्ट अप्रोच बताइए एक ही बार में धड़ाक से। चलो क्वेश्चन देखो आंसर दो, क्वेश्चन देखो आंसर दो, सोचने का टाइम ही ना दो, हाँ इतना प्रिपेयर करिए करेंगे आपको। तो देखिए साइन अट्ठावन डिग्री तो आपका एज it is हो जाएगा। हाँ देखो चलो करा देते हैं, वरना हम एक ही स्टेप में लिख के साथ सीधा आंसर बता देते। चलो साइन।
साइन अट्ठावन डिग्री हाँ अट्ठावन डिग्री। इसके बाद देखो कॉस ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? कॉसेक। आ देखो मेरे भाई, कॉस जब ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? हाँ ओवरलैप कराओगे तो क्या हो जाएगा? One upon cos, one upon cos क्या होता है? वन अपॉन कॉस थीटा हो जाता है is equal to sec theta. समझ पाए ना? चलिए तो क्या हो जाएगा आपका इस इंटू सेक थीटा, थीटा की वैल्यू क्या है आपकी? बत्तीस डिग्री प्लस प्लस भाई देखिए डायरेक्ट सॉल्व करो, sine into cos, sine into sec, sorry sine into sec, theta की वैल्यू ऐड करने पे नब्बे आ रहा है तो वैल्यू क्या हो जाएगी इसकी वन। समझ पाए ना? नीचे आइए, नीचे वाले में देखिए, तो नीचे वाले में आप देखिए टेन फाइव डिग्री और टेन पचासी डिग्री, थीटा की वैल्यू ऐड करने पे नब्बे आ रही तो वैल्यू क्या हो जाएगी इनकी वन। उसके बाद टेन पैंतालीस की वैल्यू तो आप जानते हैं वन, तो ऊपर वन नीचे वन, करेक्ट, ऊपर भी वन बचा नीचे भी आपका बचा वन। इसके बाद देखो sine alpha into sec beta, theta की वैल्यू को जोड़ने पे नब्बे आ रही तो इसकी भी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, तो one plus one by one क्या हो जाएगा आपका, डिनोमिनेटर में तो आपका वन आ जाएगा, वन वन जा वन प्लस वन आ जाएगा टू, फाइनल आंसर आ जाएगा आपका टू। समझ पाए ना? ऑप्शन नंबर कौन सा मैच कर रहा है? ए, जो कि आपका करेक्ट है S S C C H S L में भाई, समझ पा रहे हैं ना? चलिए चलते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पे, देखिए क्या दिया गया है, डायरेक्ट सॉल्व करिए भाई, एक ही स्टेप में उड़ा दो इसको। देखो थ्री तो आपका मल्टीप्लाई में है इंटू, हाँ अब देखिए साइन अट्ठावन डिग्री और देखो कॉस बत्तीस ऊपर चला जाएगा तो क्या बन जाएगा आपका सेक। चलो एक स्टेप लिख देते हैं, देखो साइन आ थ्री साइन, ऐसे देखो थ्री, इसके बाद क्या है साइन अट्ठावन डिग्री, हाँ और देखो ये कॉस ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा सेक, हाँ और सेक थीटा की वैल्यू क्या है बत्तीस डिग्री, हाँ बत्तीस डिग्री। तो यार एक बार में, हाँ ये क्या बन जाएगा सेक बत्तीस डिग्री। इसके बाद प्लस है भाई तो प्लस लगा दो। इसके बाद देखो थ्री थ्री साइन साइन बयालीस डिग्री, और आपको भी पता कॉस ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा सेक, हाँ कॉस ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा सेक, सेक थीटा की वैल्यू क्या है अड़तालीस। अब देखिए भाई कितना इजी बन गया, इतना इजी बन गया कि दुनिया में से इजी सवाल बना ही नहीं। Sine alpha into sec beta, अगर थीटा की वैल्यू जोड़ने पे नब्बे आ रही है तो वैल्यू क्या हो जाएगी वन। समझ पाए ना? इस वाले पार्ट में आइए, इस वाले पार्ट में आइए तो आप देख पाएंगे sine alpha into sec beta की वैल्यू अगर थीटा जोड़ने पे नब्बे आ रही है तो वैल्यू हो जाएगी वन। तो भाई बचा ही क्या, कुछ नहीं बचा। यहाँ से आपका only three into one plus three into one is equal to three plus three is equal to six.
ऑप्शन नंबर सिक्स कौन सा है? वही आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर बी जो कि आपका करेक्ट है। SSC CGL मेंस। भाई मेंस में पूछा गया अरे भाई ssc CGL मेंस में पूछा गया। देखिए कितने इजीली आप कर पाए। चलो चलते हैं सेवन नंबर। सेवन नंबर क्या है? What is the value of, लिख दे, चलो what is the value of, हाँ अब देखो बेसिक से आप कर लेना, मतलब बेसिक क्या, इसको ऊपर ले जाके इसको 90 के कन्वर्ट करो, हाँ, या फिर ऊपर वाले कन्वर्ट कर लो 90 के बेस में, या नीचे वाले को तब काटो, तो वो आपको ही पता है, वो टेंथ लेवल हाई स्कूल की बात थी। अब आपको करना है स्मार्ट अप्रोच, तो बता ही दिया, बेसिक तो आपको बता ही दिया, स्मार्ट अप्रोच आप करिए, उससे हम भी करवाएंगे। चलिए तो कॉस 50 डिग्री, हाँ, और जो साइन ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा, सेक, वैल्यू क्या हो गई वन, इसकी वैल्यू क्या हो गई वन, थीटा की वैल्यू जोड़ने पे नब्बे आ रही, करेक्ट। इसके बाद थ्री, थ्री बचा यहाँ से कॉसेक, ये सेक ऊपर जाएगा क्या बन जाएगा कॉस, यहाँ से भी हो जाएगा आपका one, minus two, minus two, cos into cosec जोड़ने पे अगर वन आ जाए थीटा की वैल्यू कब, जब इसका कॉम्प्लीमेंट्री बन जाए तो वन, तो देखिए वन प्लस टू कितना हो गया फोर, फोर में से टू लेस करेंगे आपका आ जाएगा टू। नहीं समझ में आया, चलो बता रहे हैं। चलो कॉस, हाँ कॉस, कॉस पचास डिग्री, कॉस पचास डिग्री, हाँ जब साइन ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा सेक चाल, हाँ साइन ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा सेक, और थीटा की वैल्यू क्या है चालीस प्लस है थ्री, इसके बाद क्या है थ्री, थ्री कॉसेक, कॉसेक अस्सी डिग्री, हाँ कॉस थ्री कॉसेक अस्सी डिग्री नहीं आ पाएगा, छोटा लिखना पड़ेगा, चलो छोटा ही करके लिखते हैं। हाँ देखो फिर से लिखते हैं, क्या है कॉस, कॉस पचास डिग्री, हाँ और साइन ऊपर जाएगा क्या बन जाएगा सेक, हाँ सेक चालीस डिग्री प्लस, प्लस आपका थ्री है, हाँ इंटू क्या है कॉसेक, कॉसेक एट्टी डिग्री, हाँ इसके बाद सेक ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा कॉस, हाँ कॉस थीटा की वैल्यू है आपकी ten degree minus two, minus two cosec, cos और कॉसेक है ना, कॉस की वैल्यू है आपकी पचास डिग्री और कॉसेक की वैल्यू है इंटू आपकी कॉसेक की वैल्यू है आपकी चालीस डिग्री। तो भाई सॉल्व कीजिए ना, चलो कॉस इंटू सेक, हाँ ये क्या कर दिया बताते नहीं आप। चलिए साइन जब ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा कॉसेक भाई बनेगा वो तो कॉसेक, हाँ कॉसेक चालीस डिग्री, चलो कॉसेक चालीस डिग्री। भाई वो कॉस सेक बनेगा। हाँ चलिए। हाँ तो बताइए कितना इजी बन गया भाई मेरे, देखो। कॉस इंटू कॉसेक थीटा की वैल्यू जोड़ने पे 90 आ रही तो क्या हो जाएगा वन समझ पाया ना? कॉसेक इंटू कॉस थीटा की वैल्यू जोड़ने पे 90 आ रही तो हो जाएगी value one cos into cosec theta को जोड़ने पे वैल्यू अगर 90 आ रही है तो हो जाएगा वन तो भाई बचा क्या? तो बचा आपका यहाँ से देखो, यहाँ से only one plus three into one plus plus हाँ प्लस नहीं माइनस है यहाँ पे माइनस का टू टू इंटू वन तो क्या बचा भाई? यहाँ से हो जाएगा आपका four minus two is equal to two आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि आपका करेक्ट है, पहले ही मैंने बताया था। चलिए। हाँ एट नंबर पहुँचे ना, एट नंबर देखिए क्या है। देखिए कोलाबरेट करना एक ही बार में आंसर दीजिए। चलिए, अब आपको बेसिक बेसिक ज़्यादा नहीं बताएँगे, आपको स्पीड में करना भाई। चलो तो देखिए कोलाबरेट करो, किसको किससे कंपेयर कराओ। टेन तेरह डिग्री हाँ टेन तेरह डिग्री और यहाँ पे आ जाओ टेन सत्तर डिग्री हाँ दोनों को ऐड करिए, कितना हो जाएगा भाई आपका, बताइए, नब्बे डिग्री हो रहा है ना। चलिए सत्तर में तेरह ऐड कीजिए, आपका नब्बे ही आएगा। तो देखो इसकी वैल्यू क्या हो गई, वन, हाँ वन इंटू, इसके बाद देखिए, इसके बाद देखिए टेन छत्तीस डिग्री, हाँ टेन छत्तीस डिग्री और टेन चौवन डिग्री दोनों को ऐड कीजिए, थीटा की वैल्यू आएगी नब्बे इंटू वन, करेक्ट। इसके बाद देखो, इसके बाद देखो इंटू, इसके बाद देखो टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन, अपॉन देखिए, हाँ सॉल्व करते हैं ना, क्या लिखा है, टू सेक स्क्वायर, हाँ सेक स्क्वायर सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, देखो टू और सेक स्क्वायर, सेक सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, सेक सिक्सटी की वैल्यू होती है भाई आपकी टू, और टू का करना है भाई, देखिए टू का स्क्वायर करना है यहाँ पे, टू का स्क्वायर, हाँ ब्रैकेट में आपका साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, हाँ साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, इसका करना है आपको स्क्वायर, हाँ इसका करना है आपको स्क्वायर। चलो इसके बाद माइनस है तो माइनस लगा दिया, थ्री इंटू में क्या है कॉस सिक्सटी, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है वन बाई टू, हाँ वन बाई टू। इसके बाद प्लस कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है बताइए, हाँ कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है वन बाई टू, साइन को उल्टा करते ना, और आपको बताया था ना मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको पूरी सीरीज से पढ़ाया था, हाँ प्रीवियस क्लास में देखना बहुत जरूरी। इसके बाद आपका टू प्लस टू लिखा है, उसको भी आपको इंक्लूड करना है इसमें। भाई ऊपर न्यूमरेटर में तो आपका वन ही है, न्यूमरेटर में तो आपका वन ही है, one into one into one क्या हुआ वन। अब आइए डिनोमिनेटर सॉल्व कीजिए, टू, हाँ टू, देखो ये क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा आपका फोर, और फोर टू जा एट, कितना हो गया आपका एट। इसके बाद देखिए हाँ ब्रैकेट सॉल्व कीजिए, ये रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा आपका थ्री अपॉन टू का स्क्वायर हो जाएगा आपका फोर, हाँ माइनस माइनस देखिए क्या हो जाएगा three upon three upon two plus two, correct. अब आगे इसको सॉल्व कीजिए, तो देखिए भाई सॉल्व कीजिए, क्या हो रहा, इतनी बात तो समझ में आई। इसके बाद आगे सॉल्व कीजिए, चलो न्यूमरेटर में तो आपका वन ही रहेगा। इसके बाद देखो एट एट, हाँ इसके बाद देखो इसका एलसीएम लो कितना आ जाएगा आपका फोर, हाँ फोर आ जाएगा। और देखो ये ऊपर हो जाएगा आपका थ्री माइनस, ये हो जाएगा आपका सिक्स प्लस प्लस आपका हो जाएगा एट। समझ में आया ना ये कैसे सॉल्व करते हैं। देखो इनका बस कुछ नहीं किया हमने, एलसीएम लिया तो हर जगह से एलसीएम कितना आया आपका फोर, और फोर एलसीएम आया, ये ऑलरेडी फोर है तो थ्री रख दिया, इसका माइनस टू है, टू को फोर बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई और उसी टू का ऊपर वाले से मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा सिक्स माइनस का, प्लस यहाँ पे कुछ नहीं वन है तो वन को फोर बनाने के लिए फोर से मल्टीप्लाई और उसी फोर का ऊपर वाले से कर देते हैं मल्टीप्लाई, कितना आ जाएगा एट। तो देखिए यहाँ से कितनी बार में जाएगा, फोर से टू बार में गया क्योंकि ये भाई इंटू में है। अब देखो यहाँ से देखो ये कितना हो जाएगा आपका, देखो एट और थ्री कितना हो गया अलेवन, अलेवन में से सिक्स गया कितना बचा आपका फाइव, और फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, आंसर आया आपका टेन। ऑप्शन नंबर कौन सा, वन बाई टेन है ना भाई, न्यूमरेटर भी तो देखना है भाई, छोड़ना तो नहीं उसको ना, तो वन बाई टेन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी। माइनस वाला मत क्लिक कर देना, आपकी वैल्यू तो भाई मेरे प्लस में आई है, हाँ आपकी वैल्यू तो प्लस में आई है, तो कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं नाइन नंबर। और नाइन नंबर को देखने से पहले एक कंसेप्ट आपको यहाँ से और नया पढ़ना पड़ेगा मेरे भाई। चलिए, तो वो क्या कंसेप्ट है क्या नहीं है, हाँ वही आपको पढ़ना पड़ेगा। यहाँ से आपको हो जाता है नया कंसेप्ट, नया कंसेप्ट, नई शुरुआत। चलो तो पीछे अच्छा आपने ये पढ़ा था, पीछे मैंने आपको ये बताया था प्रीवियस क्लास में कि अगर देखो ऐसे लिखा है, अगर साइन, साइन टेन डिग्री, हाँ साइन टेन डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, इसके बाद, इसके बाद साइन, साइन थर्टी डिग्री का अच्छा कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, इसके बाद साइन साइन फाइव डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए तो कैसे कॉम्प्लीमेंट्री आप बताते थे? इसका कॉम्प्लीमेंट्री कैसे बताते भाई? तो भाई कॉम्प्लीमेंट्री ऐसे बताते थे कि देखो इसको इसके कॉम्प्लीमेंट्री से कन्वर्ट करते हैं और थीटा का जो मान है, एंगल का जो मान है उसको 90 से करते हैं लेस, 90 से करते हैं लेस, तो साइन अपने कॉम्प्लीमेंट्री कॉस में चेंज हो जाएगा। इसके बाद 90 से 10 लेस करोगे तो आ जाएगा आपका हाँ 80 डिग्री। समझ पे आया ना? चलिए साइन 30 का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा? कॉस, कॉस 50 डिग्री, कॉस 50 डिग्री, हम्म, 50 नहीं होगा भाई, देखो 30 को 90 से लेस करेंगे तो क्या हो जाएगा? कॉस 60 डिग्री होगा भाई मेरे। अब देखो साइन 5 डिग्री और साइन 5 डिग्री कॉम्प्लीमेंट्री बताइए तो क्या हो जाएगा? कॉस, कॉस 85 डिग्री। ये हमने प्रीवियस ईयर क्लास में बहुत ही अच्छे तरीके से हमने पढ़ा था। और अगर हम, हम आपको यहाँ पे उल्टा दे दें, यहाँ पे और कह दें कि आप बताइए मुझे कि कॉस, कॉस का 15 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए और कॉस, कॉस 75 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए तो कैसे बताएंगे भाई? कुछ नहीं, बहुत इजी है। कॉस 75 का कॉम्प्लीमेंट्री कितना हो जाएगा? हाँ कॉस 75 का कॉम्प्लीमेंट्री, ये तो अपने साइन में कन्वर्ट हो जाएगा। और एंगल को, एंगल को आपको किससे कन्वर्ट माइनस करना है? 90 से। 90 से जब आप 15 लेस करेंगे तो आ जाएगा आपका 75 डिग्री। हाँ भाई मेरे 75 डिग्री। और कॉस 75 का कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा? साइन 15 डिग्री। ये बात तो समझ में आई ना, ये लैंग्वेज समझ में आई ना, बहुत ही प्रिपेयर हो चुके हैं इससे। चलिए अब कुछ इसी प्रकार का आपका ये कंसेप्ट है, जो आपका ये क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन नंबर 9, तो आपका इसी प्रकार से अब आपको नया कुछ थोड़ा सा नया आपको और बताने जा रहे हैं। हाँ थोड़ा सा नया आपको और बताने जा रहे हैं हम, तो कृपया करके उस पर आप ध्यान दीजिएगा। चलिए हाँ चलिए, अल्फा प्लस बीटा, हाँ alpha plus beta is equal to, अगर इनका एंगल का वैल्यू 90 आ रही है, हाँ तब देखिए इस केस में, इस केस में इसको करिए आप बॉक्स में लॉक। आइए भाई आप बॉक्स में हो जाइए लॉक, ये तो रेड रेड का ही हो गया, हमको तो करना है ब्लैक का कॉम्बिनेशन, तो करते हैं ना सर जी ब्लैक, हाँ, परफेक्ट। हम आपको क्या बता रहे हैं, तो हम आपको ये बता रहे हैं मेरे भाई कि अल्फा प्लस बीटा का योग अगर 90 हो तो क्या होगा। तो देखिए मेरे भाई आपका ये होगा, तो देखिए यहाँ पे देखिए सॉल्व करते हैं, साइन alpha is equal to हाँ is equal to cos is equal to देखो साइन अल्फा जैसे पीछे किया था sine alpha is equal to sine sine 90 minus beta sine 90 minus beta. तो देखिए यहाँ से ये हो जाएगा आपका sine alpha is equal to sine 90 minus beta क्या हो जाएगा? कॉस बीटा कॉस बीटा हाँ क्या हो जाएगा? कॉस बीटा। तो यहाँ से ये कंक्लूजन निकल के आता है कि sine alpha is equal to cos beta का वैल्यू अगर जोड़ने पे, थीटा की वैल्यू जोड़ने पे 90 आ रही है तो वो अपने कॉम्प्लीमेंट्री में होंगे, तो वो अपने कॉम्प्लीमेंट्री में होंगे। ऐसा भी कह सकते हैं sine alpha is equal to cos beta, हाँ दोनों इक्वल में है, इसकी अल्फा की, हाँ, इसकी थीटा की वैल्यू, इसके थीटा की वैल्यू जोड़ने पे कितना आ रहा है? 90, कितना आ रहा है? अगर 90 आ रहा है तो ये कॉम्प्लीमेंट्री होंगे। समझ में आया ना? वही आपको कंडीशन लिखा दी है। चलिए तो देखिए यहाँ पे आपको दो से तीन बातें याद रखनी है, दो से तीन बात आपको भाई मेरे यहाँ पे याद रखनी है, जो कि आपको बहुत अच्छे तरीके से हम बता चुके हैं। हाँ याद रहेगा ना कि क्या sine alpha is equal to cos beta, इस पे आपको एक एग्जांपल देना चाह रहे हैं हम। जैसे कि देखिए साइन 40 डिग्री, करेक्ट, इसके बाद कॉस 50 डिग्री, ये कब इक्वल में होंगे? देखो इक्वल में ऐसे होंगे ना, सॉल्व करने के, sine theta, sine alpha is equal to cos beta, इसको अल्फा और बीटा मेजर कीजिए, करेक्ट। तो देखिए sine alpha is equal to cos beta कि एंगल की वैल्यू को अगर आप ऐड करेंगे, कि एंगल की वैल्यू को आप अगर ऐड करेंगे तो वो हमेशा 90 के इक्वल में आनी चाहिए। तो देखिए आपका कितना 90 के इक्वल में आ रहा है, left hand side and right hand side दोनों आपस में बैलेंस हो गए। समझ पा रहे हैं ना? बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट के साथ। चलिए तो इसी प्रकार से आपको कुछ आ दे, हाँ तो समझ पा रहे हैं ना कि इस बेस में आपको एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है। ये लैंग्वेज तो समझ में आई ना, बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल भी आपको मैंने करा दिया। ये भाई मेरे क्या है, तो भाई मेरे ये आपका है एग्जाम्पल, हाँ एग्जाम्पल। चलिए इसी के ऑथेंट से हम करते हैं अपना क्वेश्चन। तो क्वेश्चन कहाँ गया भाई अपना, हम्म ये इसको लाइए आप, हम्म यहाँ पे चलिए ना, और नाइन नंबर ही था। और समझते हैं ना, मैंने हम अभी आपको क्या पढ़ाया कि हाँ साइन, देखो दोनों लेफ्ट हैंड साइड इधर हो या राइट हैंड साइड इधर हो, कोई दिक्कत नहीं। अगर मैं ये कह दूं तो five is equal to two, अगर मैं इसको लिख दूं two is equal to five, दोनों भाई सेम ही तो बात है, बात तो दोनों सेम ही है। चलिए तो अभी आपने ये पढ़ा है कि cos alpha is equal to sine beta हाँ कब इक्वल होंगे? जब इसके दोनों थीटा की वैल्यू को हाँ जोड़े तो 90 आए 90 से कंपेयर कराएँ। तो देखिए क्या हो जाएगा आपका? देखिए थीटा की वैल्यू क्या है आपकी? टू ए प्लस प्लस आपका है पचहत्तर डिग्री इज इक्वल टू नब्बे डिग्री। समझ पा रहे हैं ना? बहुत ही बेहतरीन। तो चलिए इसको हाँ देखो टू ए तो आपका एज इट इज रहेगा, टू ए तो भाई आपका एज इट इज रहेगा। इसके बाद 90 से जब 75 आप लेस करें तो, तो आ जाएगा आपका 15 डिग्री। और देखिए तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या आ जाएगी? ए की वैल्यू आ जाएगी आपकी साढ़े सात डिग्री, साढ़े सात डिग्री। समझ पाए ना? ये देखो पॉइंट जो रखते हैं ना, कई बच्चे बीच में रख देते हैं, पर ऐसा नहीं। सही इसका ऑथेंटिक क्या होता है? हाँ देखो सेवन और देखो सेवन के लास्ट जहाँ से खत्म हो रहा है वहां पे रखते हैं पॉइंट और ये लिखते हैं फाइव। ये असल में मीनिंग ये होती है, ठीक है। कई तो लिख देते हैं ऐसे, देखो सेवन बीच में लगा दिया साढ़े सात है, पर वो रॉन्ग है भाई। लिखना आपको कैसे है ना, सेवन लिखा उसके बाद देखो नीचे ऐसे ये, फिर आप लिखे फाइव, हाँ साढ़े सात डिग्री। इसका भी तो भाई याद रखना है, हाँ राइटिंग का भी बहुत ही महत्व होता है। चलो तो साढ़े सात डिग्री ऑप्शन नंबर बी जो कि आपका करेक्ट है। पूछा गया था आपका ए की वैल्यू, हाँ ए की पॉजिटिविटी देखी गई थी। चलो बता पाए ना नाइन नंबर। चलिए कंसेप्ट आपको पढ़ाएंगे, उस पर दबा क्वेश्चन करवाएंगे। चलो टेन नंबर देखिए, cos alpha is equal to sine beta कब इक्वल होंगे? जब इनकी दोनों थीटा की वैल्यू जोड़ने पे 90 है। चलो चलते हैं ना, तो देखिए 40 डिग्री प्लस प्लस क्या है आपका x, हाँ चलिए प्लस 30 डिग्री। और हाँ ये जो आपको मैंने बताया था ना एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल ऐसे होगा कि जरूरी नहीं है कि इनका दोनों का वैल्यू यहाँ पे 90 बने, पर हमने कंडीशन तो सेटिस्फाई की यहाँ से कि cos alpha is equal to cos beta दोनों इक्वल होंगे, हाँ जब इसके थीटा की वैल्यू 90 आए, 90 से कंपेयर कराते हैं, समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए फिर क्या हो जाएगा प्लस, अभी तो इसका लिखा 40 प्लस एक्स प्लस 30 लिख लिया इज इक्वल टू नब्बे डिग्री। चलिए इसको करते हैं मेरे भाई सॉल्व। तो देखिए x आप एज इट इज रखिए, क्योंकि देखिए x की वैल्यू तो ये आपके पूछी जा रही है, हाँ चलिए इसके बाद देखो चालीस तीस कितने हो गए सत्तर, सत्तर में से हाँ देखो नब्बे में से अब आपको सत्तर करने हैं मेरे भाई लेस, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो x की वैल्यू आ जाएगी आपकी हाँ बीस डिग्री, जो कि आपका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर कौन सा, बी, जो कि आपका करेक्ट है। SSC CGL का भाई क्वेश्चन। देखिए कितने बिंदास तरीके से आप कर पा रहे हैं। इसके बाद देखिए अलेवन नंबर, ग्यारह नंबर क्या कह रहा है।
ग्यारह नंबर आपका तो यहाँ पे ये आ गया कि भाई cot alpha is equal to cot beta, वहाँ पे आपको एक कंसेप्ट और लिख लेना भाई यहाँ पे। हम्म। अभी तो आपने क्या sine alpha is equal to cos beta is equal to, अरे sine alpha is equal to cos beta, हाँ दोनों को कंपेयर कराया, थीटा की वैल्यू कितनी आनी चाहिए 90, दोनों को कॉम्प्लीमेंट्री कराया। इसी प्रकार, इसी प्रकार आपको दो से एक बात और याद रखनी है कि tan alpha is equal to, देखो ये आपका कैसा क्वेश्चन है, देखो tan alpha into cot beta दोनों इक्वल होंगे। चलिए हम्म, कहाँ गया कंसेप्ट अपना, कहाँ था ये, हाँ tan alpha equal to cot beta, ये भी आपका एक फॉर्मूला बन जाता है भाई, करेक्ट। तो ये दोनों ही आपको याद रखने हैं। हाँ चलिए ये आपके क्या है दोनों, ये दोनों हैं आपके भाई मेरे फॉर्मूला, समझ पाया ना। चलिए चलते अपने क्वेश्चन पे। हाँ यहाँ पे लिखा भी देते हैं, आपने कंडीशन पढ़ रखी है भाई कि क्या कंडीशन आपने पढ़ रखी है कि tan alpha is equal to cot beta, हाँ कॉट बीटा इक्वल होंगे, हाँ कब, जबकि ए प्लस बी, हाँ A plus B is equal to ninety, ये आपने कंडीशन पढ़ रखी है ना। चलिए चलो करते हैं मेरे भाई इसको सॉल्व, हाँ करते हैं इसको सॉल्व। तो देखिए tan two theta is equal to cot theta minus छत्तीस डिग्री, हाँ तो देखिए एंगल की वैल्यू क्या है आपकी टू थीटा, हाँ प्लस प्लस है आपका थीटा माइनस छत्तीस degree is equal to ninety degree, correct. तो चलिए थीटा, थीटा कितना हो जाएगा आपका थ्री थीटा, हाँ थ्री थीटा। और देखिए नब्बे में अब आपका छत्तीस हो जाएगा भाई ऐड, हाँ क्योंकि इधर माइनस की इधर जाएगा तो प्लस का, तो देखिए थ्री थीटा थ्री थीटा, अब इसको आप करिए ऐड तो कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा एक सौ छब्बीस डिग्री, और एक सौ छब्बीस डिग्री को करिए आप थ्री से डिवाइड, बयालीस डिग्री, ऑप्शन नंबर डी जो कि आपका करेक्ट है। समझ पाए ना, हाँ ये आपका हो जाएगा बयालीस डिग्री आंसर। चलो समझ पाया ना कैसे करना है, जैसे कि आपका sine alpha is equal to cos beta बराबर होते थे ना, चलिए इसी प्रकार पर tan alpha is equal to cot beta भी बराबर होंगे, 90 से करेंगे इसका लेस, चलो थीटा की वैल्यू को। इसके बाद देखो एल ट्वेल्व नंबर उसी बेस में है ना, तो चलिए टेन ये और इज इक्वल टू कॉट की वैल्यू वो। तो देखिए आपको फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है theta plus phi, theta plus phi. तो देखिए फाइव, हाँ देखिए क्या है आपका five theta minus ten degree, हाँ प्लस, प्लस है आपका फाइव और ये आपका फाइव फाइव, हाँ फाइव ऐसा लिखते हैं ना, five five plus plus twenty degree. Less किससे करेंगे, नब्बे डिग्री से। क्यों, अगर आपस में इक्वल है तो वो अपने कॉम्प्लीमेंट्री में होंगे। अगर साइन टेन अल्फा हाँ और is equal to cot beta अगर इक्वल हैं तो वो आपस में दोनों कॉम्प्लीमेंट्री होंगे। ये इतना फंडा आपको याद रखना है। चलो इसके बाद करते हैं इसको सॉल्व। तो देखिए निकालना क्या आपको, थीटा प्लस फाइव की वैल्यू निकालनी है, थीटा प्लस फाइव की वैल्यू। तो देखिए एक बार फिर से अरेंज कर लीजिए, फाइव थीटा, हाँ देखो five theta plus five phi is equal to नब्बे। और देखिए भाई माइनस का टेन प्लस का टेन कितना हो जाएगा आपका, टेन केवल बचेगा, और टेन इधर माइनस का इधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, हाँ इधर प्लस का इधर जाएगा तो माइनस, तो नब्बे में से, हाँ लिख देते हैं नब्बे में से आपको टेन करना है यहाँ पे लेस। चलो इसके बाद यहाँ से देखो फाइव कॉमन ले सकते हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। फाइव कॉमन लिया तो क्या बचा, theta plus theta plus five is equal to क्या बचेगा आपका यहाँ पे अस्सी। हाँ और इसके बाद देखो फाइव आपका मल्टीप्लाई में है और इधर आएगा तो क्या हो जाएगा आपका डिवाइड में, हाँ इधर आएगा तो क्या हो जाएगा आपका डिवाइड में। समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए तो थीटा प्लस यहाँ से आपको देखिए तो आपका theta plus theta plus phi की वैल्यू क्या निकलेगी भाई, थीटा प्लस फाइव की फाइव की वैल्यू निकलेगी देखो वन बार में, और यहाँ पे देखो वन बार में यहाँ पे आया कितना थर्टी, हाँ और कितना सिक्स टाइम में, कट क्यों जा रहा है, सोलह, हाँ सोलह डिग्री। तो theta plus theta plus five की वैल्यू आई की जाएगी आपकी, आपकी कितनी सा आ सोलह डिग्री, जो कि आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए जो कि आपका करेक्ट है, S S C C H S L. देखिए इसके बाद चलते हैं, चलते हैं मेरे भाई नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका तेरह नंबर क्वेश्चन। देखिए बहुत स्पीड में करिए आप। साइन थीटा, हाँ ये क्या है साइन अल्फा माइनस, यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे माइनस नहीं होगा भाई, यहाँ पे माइनस नहीं होगा, यहाँ पे होगा इक्वल। हाँ क्या होगा इक्वल, करेक्ट। यहाँ पे अभी माइनस दिख रहा था पर यहाँ पे इक्वल होगा, टाइपिंग मिस्टेक है। चलिए ये अपने टाइपिंग मिस्टेक भैया हैं जो कि गड़बड़ कर देते हैं, चलो किसी इरादे से कहीं गुम होंगे, चलो कोई दिक्कत नहीं, इक्वल। और आपने कंसेप्ट पढ़ रखा है sine alpha is equal to cos beta, कब इक्वल होते हैं, जब इसका कॉम्प्लीमेंट्री बन जाए तब होते हैं इक्वल। चलिए तो क्या है फाइव, Five x five x minus पच्चीस डिग्री हाँ प्लस प्लस क्या है आपका? Five y five y plus पच्चीस इज इक्वल टू नब्बे डिग्री हाँ वेयर फाइव एक्स माइनस पच्चीस डिग्री हाँ एंड फाइव वाई प्लस पच्चीस डिग्री आर एक्यूट एंगल ये आपकी एक्यूट एंगल की क्या दी गई है? रेंज तो इसको ध्यान नहीं देना आपको, चलो। इसके बाद फाइंड क्या करना है आपको? एक्स प्लस वाई की वैल्यू चलिए उसी बेस में है। तो देखिए five x plus five y दोनों को आप एक जगह देखिए five x plus five y हाँ इसके बाद देखो नब्बे, पच्चीस प्लस का पच्चीस माइनस का आपस में हो जाएँगे कट। अब देखो फाइव इससे कॉमन लो, ठीक है, फाइव और x plus y is equal to नब्बे। समझ पा रहे हैं ना? चलो इसके बाद देखो x plus x plus y is equal to नब्बे अपॉन फाइव। जब आप इसको कट करेंगे वन टाइम में, चलो एटीन बार में ये हो जाएगा आपका फिनिश। चलिए ऑप्शन नंबर सी जो कि आपका करेक्ट है, S S C C G L का आया हुआ क्वेश्चन कर पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए इसी रफ्तार में आपको चलते रहना है भाई। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन, हाँ फोर्टीन नंबर क्या दिया गया है? Cos alpha is equal to sine beta. हमें पता है इक्वल होते हैं, इक्वल कब होते हैं? इस कंडीशन में होते हैं जब नब्बे के कॉम्प्लीमेंट्री में हो जाए। चलो तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ से, तो देखिए टू थीटा, हाँ टू थीटा प्लस प्लस चौवन डिग्री, हाँ plus theta plus theta is equal to नब्बे डिग्री। यहाँ से देखो थीटा थीटा कितना हो जाएगा, थ्री थीटा, हाँ three theta is equal to नब्बे में से नब्बे में से चौवन आप जब लेस करेंगे, हाँ नब्बे में से अब आपको क्या करना है, चौवन लेस, तो कितना आ जाएगा आपका छत्तीस डिग्री। हाँ और देखिए, और आपको पता है ये, ये आपका थ्री इधर मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड में, तो क्या हो जाएगा आपका वन टू बारह डिग्री, हाँ बारह डिग्री। तो यहाँ से भाई मेरे थीटा की वैल्यू आपकी कितनी निकली, थीटा की वैल्यू आपकी निकली, यहाँ पे लिख लेते हैं थीटा इज इक्वल टू बारह डिग्री। अब आपको सॉल्व क्या करना है, सॉल्व करना है मेरे भाई आपको यहाँ से ये one upon one upon cot five theta plus sec five theta upon two. चलो अब आपको करना है ये सॉल्व, या one upon one upon cot cot five into theta की वैल्यू क्या है आपकी? ट्वेल्व। हाँ चलिए इसके बाद क्या है? Plus, plus sec, sec five, sec five into theta की वैल्यू क्या है आपकी? तेरह अपॉन, सॉरी बारह है, हाँ बारह है, थीटा की वैल्यू बारह है, बारह अपॉन टू, करेक्ट। चलिए इसको सॉल्व कीजिए, तो न्यूमरेटर में तो आपका वन ही रहने वाला है भाई। हाँ चलिए बारह पंचे साठ, हाँ कॉट आ जाएगा आपका साठ, हाँ प्लस सेक, सेक बारह पंचे साठ, साठ का आधा कितना होता है? तीस डिग्री। चलिए यहाँ से आप दीजिए ऑप्शन, हाँ आंसर एक ही बार में देखो धड़ाक से टन टना टन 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 करके। हाँ चलिए आके तो आप जानते हैं क्या होता है। चलो one upon one upon cot sixty की वैल्यू क्या होती है मेरे भाई? हाँ कॉट सिक्सटी की वैल्यू होती है one by one by root three, plus है तो प्लस लगा दिए। सेक थर्टी की वैल्यू क्या होती है? सेक थर्टी की वैल्यू होती है two upon two upon root three. दिख रहा है आपको? हाँ चलिए दिख रहा है, टू अपॉन रूट थ्री। इसके बाद देखिए वन अपॉन डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा आपका? रूट थ्री, हाँ अपॉन क्या आ जाएगा? थ्री। चलिए आगे इसको और सॉल्व कीजिए तो क्या हो जाएगा? देखो रूट थ्री तो आपका ओवरलैप कर जाएगा, ऊपर पहुंच जाएगा, तो रूट थ्री अपॉन थ्री। अब जब इसको कट करेंगे तो one upon root three, one upon root three. हमने ज़्यादा सॉल्व कर दिया भाई, हाँ हमने एक स्टेप ज़्यादा सॉल्व कर दी। एग्जामिनर तो आपका यहीं पे छोड़ दिया, यहीं पे छोड़ दिया उसने, चलो कोई दिक्कत नहीं, फिर हम कम करते हैं कि स्टेप सॉल्व। चलिए root three, root three by three, examiner में यहाँ पे काटा नहीं है, हाँ एग्जामिनर में यहाँ पे काटा नहीं है। चलो तो ऑप्शन नंबर सी जो कि आपका करेक्ट है, root three by root three by three, root three by three, option number C जो कि आपका करेक्ट है। SSC CGL में ये भी पूछा गया था भाई, किसमें? ssc CGL में। इसके बाद चलते हैं पंद्रह number question. If the sec theta is equal to cosec theta, ये भी आपस में इक्वल होंगे, sec theta is equal to cosec theta, ये भी आपस में इक्वल होंगे, तो वहां पे ये फार्मूला लिख लेना, यहाँ पे फार्मूला भी लिख दे। देखो एक एक करके आपको फार्मूला लिखाते जा रहे हैं। देखिए एक फार्मूला आपको यहाँ पे और याद रखना है मेरे भाई कि क्या, हाँ देखो sec alpha is equal to cosec, cosec beta, हाँ ये भी आपस में इक्वल होंगे, करेक्ट। चलो तो ये तीनों आपके क्या बन गए, फॉर्मूला, याद रखना है ना। चलिए अब लिखा दिए ना, इसीलिए हमने एक ही बार में इसलिए नहीं लिखाया था कि क्वेश्चन लिखा है उसके बाद यहाँ फार्मूले, क्वेश्चन लिखा है यहाँ पे फार्मूले, करेक्ट। ये था आपका फॉर्मूला का फंडा। हाँ चलो मेरे भाई पंद्रह, चौदह नंबर हो गया। हाँ चलो पंद्रह। हाँ तो अभी आपने कंसेप्ट पढ़ा। कंसेप्ट भाई मेरे आपने ये पढ़ा ना मेरे भाई कि कि सेक हाँ देखो A plus B is equal to equal होंगे ना, कब? ये देखो कब? जब sec sec A is equal to cosec B होगा। ये आपने क्या, ये आपने पढ़ लिया ना, चलो। ये क्या आपने कंसेप्ट पढ़ा है ना, कंसेप्ट फार्मूला फार्मूला या कंसेप्ट कुछ भी बोल सकते हो, ठीक। इसके बाद आपको सॉल्व करना है ना, सॉल्व करिए भाई। दिया गया आपको सेक फाइव अल्फा माइनस पंद्रह डिग्री, डायरेक्ट करते हैं सॉल्व। सेक सेक हाँ देखो डायरेक्ट सॉल्व करो ना, सेक फाइव अल्फा फाइव, देखो अल्फा को ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे कि देखो ए ऐसे बनाते हैं, उसके बाद ऐसे करके ऐसे भी अल्फा लिखते हैं, स्टाइलिश में थोड़ा बना के, ठीक, और अल्फा ऐसे भी लिखते हैं, समझ पाया ना। चलिए तो देखिए फाइव अल्फा हम ऐसे लिख लिया, अल्फा माइनस पंद्रह, अल्फा माइनस पंद्रह डिग्री, हाँ प्लस प्लस क्या है आपका अल्फा माइनस टू डिग्री, हाँ नहीं पंद्रह minus two degree, two degree नहीं है, टू अल्फा है, हाँ कॉसेक। चलिए इसके बाद ये किसके इक्वल में होंगे, नाइन्टी के, हाँ नाइन्टी के। चलो तो यहाँ से सॉल्व कीजिए ना, देखो पंद्रह प्लस का पंद्रह माइनस का आपस में दोनों हो जाएंगे कट, फाइव अल्फा प्लस का टू अल्फा माइनस का कितना हो जाएगा आपका थ्री अल्फा, हाँ three alpha is equal to नब्बे, तो अल्फा की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी तीस डिग्री, हाँ अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, अल्फा इज इक्वल टू तीस डिग्री। अब इसको सॉल्व क्या करना है आपको, सॉल्व करना है भाई, ये दिया गया ना, then the value of, then the value of cos alpha plus sine two alpha plus tan one point five alpha. चलो करते हैं, क्या है आपका सॉल्व करना है आपका cos alpha plus plus sine two alpha plus plus tan one point five alpha. समझ पाए ना, one point five alpha solve करिए। आपको ही पता अल्फा की वैल्यू रखनी है, अल्फा की जगह कितना रखा है थर्टी, तो हो जाएगा cos thirty degree plus sine two into thirty कितना हो जाएगा आपका साठ डिग्री, लिख देना है कि बारे में। चलिए साठ डिग्री प्लस टेन, टेन कितना है वन पॉइंट फाइव इंटू तीस डिग्री, देखिए तो कितना हो जाएगा पैंतालीस, चार सौ पचास, तो मतलब क्या पैंतालीस, देखो ऐसे समझदार व्यक्ति के लिए सारा ही काफ़ी होता है। क्या है वन पॉइंट फाइव, हाँ इंटू हाँ One point five into thirty हाँ और ये पॉइंट हटेगा, नीचे आ जाएगा टेन, ये से ये खत्म, पंद्रह तिया पैंतालीस, आ गया ना पैंतालीस। चलिए तो वही कहा ना, समझदार व्यक्ति के लिए सारा ही काफ़ी होता है। तो क्या हो जाएगा ये पैंतालीस डिग्री। चलिए वैल्यू रखिए, कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होती है, root three by two plus sine sixty की वैल्यू क्या होती है, same root three by two plus tan पैंतालीस की वैल्यू क्या होती है, वन। अब इसको करिए आप फाइनली सॉल्व, हाँ इसको यहाँ पे करते हैं, इसको आप ले जाइए और यहाँ पे करिए सॉल्व, है ना, यहाँ पे करिए सॉल्व। तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो आ जाएगा आपका वन, डिनोमीटर में आ जाएगा आपका टू, हाँ डिनोमीटर में हो जाएगा आपका two upon root three root three. ऐसे भी देखो एक ही बार में भाई, आधा प्लस आधा कितना हो गया, root three, root three plus one by लो, ये हो जाएगा आपका answer root three plus two one, root three plus one, option number D. समझ पाए ना, देखो root three by two plus root three by two, आधा आधा मिलके हो गया एक वैल्यू, करेक्ट, प्लस वन, ये आपका आंसर। चलिए इसी अंदाज में देना है भाई। चलते हैं सोलह नंबर, सोलह नंबर, सत्रह नंबर, इसके बाद कंसेप्ट नेक्स्ट शुरू होता है। चलिए दो क्वेश्चन और बचे हैं, स्पीड में करते हैं इसको। हाँ चलिए, साइन अल्फा की वैल्यू ये is equal to cos beta, कब इक्वल होते हैं हमको पता है इस, हाँ जब कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं तो क्या हो जाएगा आपका ये ट्वेंटी डिग्री प्लस एक्स, हाँ प्लस प्लस हो जाएगा आपका साठ डिग्री इज इक्वल टू नब्बे डिग्री। इसके बाद देखो ये क्या हो जाएगा, एक्स की वैल्यू यहाँ से फाइंड करो, एक्स की वैल्यू मेरे भाई यहाँ से निकलेगी एक्स इज इक्वल टू साठ बीस कितने हो जाएँगे आपके अस्सी, नब्बे में से अस्सी लेस करेंगे आ जाएगा आपका टेन डिग्री। तो यहाँ से x की वैल्यू आपकी निकली टेन डिग्री। फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है आपको then the value of of two sine square three x plus पंद्रह degree minus cosec square two x plus ten degree. चलिए टू, अब आपको फाइंड करना है मेरे भाई, हाँ फाइंड करना है, ये वाली वैल्यू आपको फाइंड करना है। तो क्या है आपका, तो है आपका टू आपका एज इट इज. इसके बाद साइन, साइन स्क्वायर, अब देखिए थ्री है, देखो यहाँ पे देखो three into ten, three into ten plus पंद्रह, तो देखिए डायरेक्ट ये हो जाएगा आपका तीस, और तीस पंद्रह हो जाएगा आपका पैंतालीस, हाँ पैंतालीस डिग्री है ना। चलिए इसके बाद माइनस तो माइनस, ये क्या है आपका कॉसेक, कॉसेक स्क्वायर, ये आपका टू इंटू एक्स की जगह पे रखेंगे आप टेन प्लस है आपका टेन, ये हो जाएगा आपका थर्टी, हाँ नहीं ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी प्लस टेन टोटल होगा आपका थर्टी, टोटल मेरे भाई हो जाएगा आपका थर्टी। इसके बाद देखो टू, हाँ इंटू साइन पैंतालीस की वैल्यू क्या होती है? वन बाई टू, पर इसका करना है आपको square minus minus cosec thirty की वैल्यू क्या होती है? सेक सिक्सटी की वैल्यू कॉसेक थर्टी की वैल्यू हो जाएगी, जो कि आपकी टू, और टू का करना है आपको भाई मेरे स्क्वायर करना है, ये भी याद रखना है यहाँ पे। इसके बाद देखो टू आपका as it is into one का स्क्वायर आपका वन, टू का स्क्वायर हो जाएगा आपका फोर, माइनस है आपका टू का स्क्वायर हो जाएगा आपका फोर। तो देखिए मेरे भाई ये आपका कितनी बार में कट करेगा? टू बार में। हाँ ये कितनी बार में? टू बार में। तो यहाँ से आया क्या? One upon one upon two minus four, one upon two minus four. तो आप यहाँ से सॉल्व कीजिए, टू आपका एज it is cross multiple है, ये हो जाएगा एट टू जा फोर टू जा eight, one minus eight. Answer क्या आ जाएगा आपका? सेवन अपॉन टू, वो भी भाई, वो भी भाई देखिए माइनस का, हाँ क्योंकि माइनस की वैल्यू बड़ी है ना, माइनस का सेवन बाई टू, ये हो जाएगा आपका correct correct answer. Option number, क्या कहीं मिस्टेक हो गई? हाँ देखिए कहाँ पे, फिर से देखते हैं, क्या कहीं गलती हो गई, मैच नहीं हो रहा। कॉस सिक्सटी, हाँ अरे यार टेन साइन पैंतालीस, साइन पैंतालीस की वैल्यू वन बाई टू नहीं, ये तो साइन थर्टी की वैल्यू होती है, साइन पैंतालीस की वैल्यू होती है। अरे यार चलो कोई ना, हाँ ये क्या हो जाएगा आपका साइन पैंतालीस की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू, और वन बाई रूट टू का करना है स्क्वायर माइनस कॉसेक थर्टी की वैल्यू होती है टू, टू का करना है आपको स्क्वायर। तो देखिए two as it is into one का स्क्वायर वन और रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा आपका टू, माइनस हो जाएगा टू का स्क्वायर आपका फोर। फाइनली जो आपका आंसर आ जाएगा, देखो यहाँ से टू से टू आपका cancel, one minus four, one minus four is equal to minus का थ्री आंसर आएगा आपका, माइनस का थ्री। पता नहीं किस ख्याल में मैं भी गुम था, वहाँ पे टू ले लिया, पता नहीं। चलो माइनस का थ्री, ऑप्शन नंबर बी जो कि आपका करेक्ट ssc CGL का, समझ पाए ना। चलिए पता नहीं क्यों टू ले लिया था, रूट टू लेना था, पता नहीं, कभी कभी मैं भी कहीं सोचने लगता हूँ, हो सकता है। चलो एक इस आ, इस कंसेप्ट का एक क्वेश्चन और बचा आपको, sine three A is equal to cos, कब इक्वल होते हैं? जब कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं ना। चलो क्या है आपका ए प्लस टेन डिग्री, हाँ प्लस है आपका, देखो ये थ्री ए है ना, थ्री ए पहले, तो थ्री ए पहले लिख लो भाई, three A plus plus A plus A plus ten degree is equal to ninety degree. फिर देखिए ए ए कितना हो जाएगा आपका, थ्री ए और A four A, four is equal to ये आपका टेन इससे लेस होगा तो आ जाएगा आपका एट्टी। ये कितनी बार में जाएगा तो ए की वैल्यू आपकी आ जाएगी मेरे भाई ट्वेंटी डिग्री।
अभी आपने ए की वैल्यू यहाँ से फाइंड की। हाँ इसके बाद आपको वैल्यू क्या हाँ ये आपका एंगल की वैल्यू है ना where three A is an acute angle है, चलो उसकी रेंज से आपको कुछ लेना देना देना है नहीं। What is the value of two cosec three A by two plus six tan square three A minus three by two into tan square three A into tan square three A. चलिए एक बार वैल्यू रखिए, देखिए क्या हो जाएगा आपका, देखो। टू हाँ टू टू कॉसेक कॉसेक ये आपका three A by two three into A की वैल्यू क्या आपकी हाँ ट्वेंटी अपॉन टू ये कितना हो जाएगा आपका साठ साठ का आधा कितना होगा तीस, डायरेक्ट लिख दें यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका तीस डिग्री हाँ प्लस है तो plus plus six tan six tan square six tan square three A A की वैल्यू कितनी है आपकी ट्वेंटी, ये कितना हो जाएगा आपका sixty degree, minus three by two three by two tan tan square three A कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा आपका सिक्सटी डिग्री हाँ सिक्सटी डिग्री। अब देखिए मेरे भाई, हाँ चलो इसको करते हैं सॉल्व। हाँ क्या होमवर्क में दे दें सॉल्व करने के लिए? नहीं, यहीं पे करते हैं ना सर, हाँ करते तो यहीं पे हैं। देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलो टू इंटू कॉसेक थर्टी की वैल्यू क्या होती है आपकी टू, हाँ plus plus six into tan sixty की वैल्यू होती है रूट थ्री, पर रूट थ्री का भाई आपको करना है यहाँ पे स्क्वायर, हाँ minus minus three by three by two into tan sixty की वैल्यू होती है रूट थ्री, रूट थ्री का करना है आपको स्क्वायर। चलो ये हो जाएगा आपका four plus six into root three का स्क्वायर हो जाएगा आपका थ्री, ये कितना हो जाएगा अठारह, हाँ माइनस ये देखो क्या है आपका थ्री, हाँ three by two into root three का स्क्वायर हो जाएगा आपका थ्री, हाँ ऊपर कितना हो जाएगा आपका नाइन बाई टू, हाँ नाइन बाई टू, समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद देखो अट्ठारह में, अट्ठारह में फोर आप करिए एट, बोर्ड मार्क्स का कंसेप्ट पढ़ा है ना, बाद में सबसे सब्ट्रैक्ट करते हैं, माइनस का कंसेप्ट बाद में करते हैं। चलिए तो देखिए यहाँ पे देखो <clears throat> यहाँ पे वैल्यू सॉल्व की तो इतना आया। अब अठारह में चार आपको ऐड करना है, कितना हो जाएगा आपका बाईस, बाईस माइनस नाइन बाई टू। चलो अब आपको इसको करना है भाई मेरे सॉल्व, तो देखो डिनोमिनेटर में देखो यहाँ पे करिए सॉल्व थोड़ा, आ, चलो।
यहाँ पे करिए सोल्व। देखो डिनोमिनेटर में तो आपका टू ही रहने वाला, हाँ टू ही रहने वाला, अपॉन इसके न्यूमरेटर इसका टू टाइम मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, forty four minus nine is equal to, क्या आ जाएगा नीचे, हाँ आ जाएगा टू, तो आपका डिनोमिनेटर में रहेगा, चवालीस में से नाइन आप जब लेस करेंगे तो भाई मेरे आ जाएगा आपका पैंतीस, हाँ पैंतीस, तो क्या हो जाएगा पैंतीस अपॉन टू, ये आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और, और इस कंसेप्ट का आपका लास्ट क्वेश्चन था, option number B, SSC CGL tier two में आया भाई। देखिए कितना बिंदास लाजवाब। हाँ तो चलिए इसके बाद सेकंड क्लास में आपका सेकंड कंसेप्ट चालू होगा। तो चलिए मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस रिवीजन करते रहिए, क्वेश्चन जितने भी कराएं आपको डेली का डेली आपको रिवाइज करना है। हाँ चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और ये टेलीग्राम पे आपको पीपीटी पीएनजी हाँ पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा सब कुछ, तो आपको टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, take care, bye bye, good bye.